एवरीवन, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम JOA 817 का जो आपको एक या दो मंथ में जो रिजल्ट देखने को मिलेगा उसमें जो है क्या जो है अदर कैटेगरी के जो कैंडिडेट होते हैं क्या वो जनरल में शिफ्ट होते हैं उसके बारे में यहाँ हम समझेंगे। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो Shifting होती है वो दो कैटेगरीज में होती है, जिसमें कि आपके Horizental Resrvation रहता है और Bertical Resrvation रहता है। और ये आपको पता होना चाहिए कि जो वर्टिकल रिजर्वेशन में आते हैं, जैसे कि आपके पास जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, यानी कि ये जो हैं आपके पास जो है जो है वर्टिकल रिजर्वेशन में आते हैं। लेकिन Horizental की यदि बात करूं उसमें जो है जितनी भी सब कैटेगरीज रहती हैं, जिसमें कि आपके पास S C B P L, O B C B P L और ओबीसी एक्स सर्विसमैन और एस टी एक्स सर्विसमैन, और ये जो कैटेगरी होती है ये आपके पास आती है Horizental Resrvation में। जो कैंडिडेट जो शिफ्ट होता है वो आपके पास वर्टिकल रिजर्वेशन से जनरल में शिफ्ट होता है। जैसे कि यदि एससी अनरिजर्व का कैंडिडेट यदि वो जनरल से ज़्यादा मार्क्स ले लेता है तो उसका जो सिलेक्शन होगा उसको जो है जनरल की सीट मिलेगी और जनरल के कैंडिडेट को वहाँ पर नुकसान हो जाएगा। तो उसी प्रकार से ओबीसी यूआर के जो कैंडिडेट होंगे यदि वो जनरल से ज़्यादा मार्क्स लेंगे तो उनका जो सिलेक्शन है आपका जो है जनरल यूआर में हो जाएगा। इसी प्रकार से एसटी यूआर और ईडब्ल्यूएस के जो टॉपर्स होते हैं वो जनरल में शिफ्ट हो जाते हैं, इसका जो नुकसान हो जाता है वो जनरल को हो जाता है। और जितनी भी सब कैटेगरीज जैसे कि एससी बीपीएल या एसटी बीपीएल या ओबीसी बीपीएल या ओबीसी एक्स सर्विसमैन, जितनी भी ये सब कैटेगरीज रहती है इनका सिलेक्शन जो है अपनी ही कैटेगरी में होता है। ये इनका जो है जनरल में ये शिफ्ट नहीं होते हैं। लेकिन जितने भी एस सी यू आर या ओबीसी यू आर के कैंडिडेट होते हैं यदि वो जनरल से ज़्यादा मार्क्स ले लेते हैं तो उनका जो सिलेक्शन है वो जनरल में हो जाता है और जो उसके कारण जो है जनरल के अभ्यर्थियों को इसका ज़्यादा नुकसान हो जाता है। इसका जो मैं आपके लिए एक रिज़ल्ट यहाँ पर लेकर आया हूँ जो अभी मार्च मंथ में Hppsc के द्वारा कंडक्टर का जो रिजल्ट जारी किया गया था, तो उसमें आप खुद देखेंगे कि कितने कैंडिडेट जो है अदर कैटेगरी के कैंडिडेट जो है जनरल में शिफ्ट हुए हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये जो रिजल्ट आया था आपके मार्च मंथ में आया था, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ये अंकुश कुमार है ये इकोनॉमिक वीकर सेक्शन से हैं, इनके 79 मार्क्स है। तो आप देख सकते हैं कि जनरल की कट ऑफ यहाँ 60 गई थी, 16 के जो है 79 मार्क्स है, तो इनका जो सिलेक्शन है वो जनरल कैटेगरी में हो चुका था। तो इन्होंने जो है एक कैंडिडेट जनरल की सीट यहाँ पर ले ली है, तो इसका जो नुकसान है वो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट को हुआ होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कितने कैंडिडेट जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि विनोद कुमार जो कि ओबीसी से है और ओबीसी यूआर से हैं, इनका जो सिलेक्शन है वो जनरल यूआर में हुआ है। और इसी प्रकार से दिनेश कुमार है, इनका भी सिलेक्शन जो है आपके पास जनरल की पोस्ट के लिए हुआ है, यानी कि जनरल की सीट उन्होंने ले ली है। तो इसका सीधा सीधा जो नुकसान होता है वो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट को होता है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें कितने ज़्यादा कैंडिडेट जो है जनरल में सेलेक्ट हो गए थे। तो मैं आपको बता दूं लगभग आपके पास 90 के करीब जो कैंडिडेट थे कंडक्टर एग्जाम में वो अदर कैटेगरी के सिलेक्ट हो गए थे, जिसमें कि तीस, लगभग 30 से 33 कैंडिडेट ओबीसी यूआर के जिन्होंने जनरल की सीट ली थी, और इतने ही आपके पास एससी के कैंडिडेट थे लगभग 35 के आसपास जिन्होंने जनरल की सीट ली थी, और एसटी यूआर के भी कुछ कैंडिडेट जो थे जिन्होंने जनरल में ये सीट ली थी। तो ये सीधा सीधा नुकसान जो है जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट को हो जाता है। लेकिन JOA 817 में यदि जो कैंडिडेट ने जो एमआरसी होता है यानी कि मेरिटोरियस रिजर्व कैंडिडेट, यदि उन्होंने प्रेफरेंस फॉर्म भरते हुए उस जो सेकंड एनेक्चर को भरा होगा तो उन्हें जो है जो उन्होंने प्रेफरेंस डिपार्टमेंट के लिए दी होगी तो उनको उसी डिपार्टमेंट में वो आपको जो डिपार्टमेंट अलॉट होगा तो उनका जो है किसी जो है कैटेगरी में वो शिफ्ट नहीं होंगे। यानी कि जैसे कि अगर ओबीसी यूआर का कैंडिडेट जनरल से ज़्यादा मार्क्स 817 में ले लेता है, लेकिन यदि उसने एमआरसी फॉर्म भरा है तो उसे अपनी ही कैटेगरी में जो है सीट मिलेगी, तो उसे जो है जनरल में शिफ्ट नहीं हो नहीं किया जाएगा। तो ये उसमें एक बड़ा आपके पास है कि आप एमआरसी भर सकते हो, जो भी जिसके भी ज़्यादा मार्क्स है उसे अपनी ही कैटेगरी में जो है वो सीट मिलेगी। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लगभग कंडक्टर एग्जाम में लगभग 90 के करीब जो कैंडिडेट थे उनका जो सिलेक्शन जो था वो आपके जनरल की सीट के लिए हो गया था, और इस तभी जो है कट ऑफ में ये ज़्यादा फर्क पड़ सकता है। तो आप देख सकते हैं कि category wise cut off marks for recruitment to the post of conductor in HRTC। तो आप देख सकते हैं कि कट कट ऑफ में जो है कितना वेरिएशन आ जाता है। जैसे कि आप मान के चलिए जनरल यूआर की जो कट ऑफ है आप देख सकते हैं कि 60.25 यानी कि 60 कट ऑफ जनरल की गई थी, इसी वजह से जनरल की हाई कट ऑफ चली जाती है। तो उसके बाद आप देख सकते हैं कि एससी की कट ऑफ लगभग 51.25 है, लगभग 9 नंबर कम कट ऑफ जो है एससी की गई है। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कैटेगरी और जनरल के बीच में कितना डिफरेंस जो है कट ऑफ में रहने वाला है। तो आप देख सकते हैं कि एसटी की कट ऑफ जो है 50.75 गई थी, लगभग 10 मार्क्स जो है जनरल से कम गई थी। और ओबीसी यूआर की आप देख सकते हैं यहाँ पर 52.75 कट ऑफ गई थी, जनरल से लगभग 8 मार्क्स कम कट ऑफ ओबीसी यूआर की गई थी। इसका रीज़न यही है कि बहुत से जो कैटेगरी के जो कैंडिडेट होते हैं, कैटेगरी ओपन के जो कैंडिडेट होते हैं वो जनरल में शिफ्ट हो जाते हैं, जिस वजह से जो है जनरल की कट ऑफ हाई चली जाती है और जनरल के जो कैंडिडेट होते हैं उनको नुकसान हो जाता है और और कैटेगरी की जो कट ऑफ होती है वो काफ़ी गिर जाती है। तो आप यहाँ देख रहे होंगे और जनरल की 60 कट ऑफ गई है और अदर कैटेगरी की 51 या 50 के आसपास कट ऑफ गई है, लगभग 8-9 मार्क्स कम कट ऑफ गई है। तो ये आपको यहाँ पर समझना होगा। और आप ईडब्ल्यूएस की यहाँ कट ऑफ दे सकते हैं कि जनरल से 5 मार्क्स कम जो है ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ रही है। तो इस प्रकार आप अदर कैटेगरी की भी यहाँ दे सकते हो।
यहाँ आप जो आप दे सकते हैं कि S C B P L की आप यहाँ दे सकते हो कि 50.25 यहाँ Shifting नहीं हुई है, इसकी कट ऑफ जो है एस सी से लगभग कुछ ही मार्क्स कम है, यानी कि एक ही मार्क्स कम है। तो आप दे सकते हैं कि यहाँ पर जो है Shifting नहीं हुई है। और शेड्यूल ट्राइब ऑफ एचपी में आप दे सकते हैं कि 53 कट ऑफ गई है, यहाँ तो आपके एस टी से एस टी यू आर से भी ज़्यादा कट ऑफ गई है। तो इस तरह से आप यहाँ पर दे सकते हैं कि किस प्रकार से Shifting होती है। जितने भी आपके पास जो टॉपर्स रहते हैं रिजर्व कैटेगरी के, वो जो है जनरल में शिफ्ट हो जाते हैं और जिस वजह से जनरल को ये नुकसान हो जाता है। तो आप एमआरसी भर सकते हो जो भी रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट है, जैसे कि एससी, एसटी और ओबीसी यूआर, वो जो है एमआरसी भर सकते हैं। उन्हें जो है अपनी ही कैटेगरी में ये सीट मिलेगी जिस डिपार्टमेंट में वो जाना चाहते हो। तो ये जो है एमआरसी के बारे में मुझसे पूछा जा रहा था कि एमआरसी क्या होता है, यानी कि जिस कैटेगरी में आपने प्रेफरेंस फॉर्म भरा है, यानी कि जिस कैटेगरी में आप, यानी कि जिस डिपार्टमेंट में आप जाना चाहते हो, तो यदि आपने एमआरसी भरा है तो आपको वही डिपार्टमेंट अलॉट किया जाता है। यदि आपने एमआरसी नहीं भरा है तो आपको किसी भी डिपार्टमेंट में आपके मार्क्स के आधार पर आपको अलॉट वो डिपार्टमेंट किया जा सकता है। तो ये जो है आज की वीडियो आपके लिए लेकर आ गया था। I hope आपको कुछ इन्फॉर्मेशन आज इससे मिली होगी। तो आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। इसी प्रकार की फ्यूचर अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।